नमस्कार, मैं dr shradha vasisht आपका हमारे यूट्यूब चैनल sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं उन कागजात की जो कि आप बर्थ प्रूफ यानी जन्म के प्रमाण पत्र के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले हम आप सभी से निवेदन करना चाहेंगे कि हमारे हौसले को बढ़ाने के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल sabkishiksha को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए अब हम बात करें उन कागजात की जो कि आप जन्म के प्रमाण पत्र के रूप में यानी कि बर्थ प्रूफ के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें आपके बहुत से सवाल आते हैं जिनमें आप हमसे पूछते हैं कि मैम बर्थ सर्टिफिकेट अगर हमारे पास नहीं हो तो क्या करें, हमारे पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है, हम क्या करें। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारे पास कुल चार विकल्प हैं, यानी कि कुल चार ऑप्शंस हैं जिनमें से कोई भी आप जन्म के प्रमाण पत्र के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहला विकल्प है हमारे पास बर्थ सर्टिफिकेट। बर्थ सर्टिफिकेट जो कि बर्थ, डेथ और मैरिज सर्टिफिकेट एक्ट 1969 यानी उन्नीस सौ उनहत्तर के तहत बना हो, यानी कि अगर आपके पास म्युनिसिपैलिटी द्वारा या म्युनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा जारी किया गया बर्थ सर्टिफिकेट है तो वह आप बच्चों के जन्म के प्रमाण पत्र के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर बच्चा जिस भी अस्पताल में पैदा हुआ था या फिर कोई दाई आई थी या किसी नर्स ने के उधर बच्चा हुआ था, किसी नर्सिंग होम में बच्चा हुआ था, तो वहाँ उन्होंने किसी भी प्रकार की आपको कागज़ पत्री दी होगी और उस कागज़ पत्री पे अगर बच्चे का नाम है और वह किस तिथि पे पैदा हुआ है वह है, तो वह भी आप बच्चों के जन्म के प्रमाण पत्र के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अस्पताल द्वारा दिया गया या दाई द्वारा दिया गया या नर्सिंग होम द्वारा दिया गया कोई भी कागजात, कोई भी कागजात जिस पर बच्चे के पैदा होने का तारीख और बच्चे का नाम है, वह भी आप बच्चों के प्रमाण पत्र के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आपका बच्चा स्कूल जाने से पहले आंगनवाड़ी तो पक्का गया होगा, तो आंगनवाड़ी द्वारा दी गई किसी भी प्रकार की कागज पत्री जिसमें बच्चों के रिकॉर्ड वह रखते हैं, बच्चों का रिकॉर्ड लिखते हैं कि बच्चे का नाम यह है, बच्चा इस तारीख को पैदा हुआ था, इस प्रकार की कोई भी कागज पत्री अगर आपके पास है तो वह भी आप बच्चों के बर्थ प्रूफ के रूप में यानी कि जन्म के प्रमाण पत्र के रूप में बच्चों के दाखिले के समय इस्तेमाल में ला सकते हैं।
या फिर आपके पास ऊपर वाले तीनों ऑप्शंस में से, तीनों विकल्पों में से कोई भी नहीं है। आपके पास मान लीजिए बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है जो म्यूनिसिपैलिटी या म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा जारी किया गया है, या फिर आपके पास अस्पताल द्वारा या नर्सिंग होम द्वारा जारी किया गया कोई कागजात नहीं है, या फिर आपके पास आंगनबाड़ी द्वारा जारी किया गया कोई कागजात नहीं है, तब भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होइए। माता पिता द्वारा दिया गया लिखित घोषणा पत्र भी बच्चे के जन्म के प्रमाण पत्र के रूप में आप प्राइवेट स्कूल में EWS और DG category के तहत एडमिशन के समय दे सकते हैं। लिखित घोषणा पत्र लिखकर, घोषणा पत्र यानी कि लिखने, लिखकर आप ये घोषणा कर रहे हैं, मैं ये हूँ, मैं, मेरा नाम ये है, मेरी बीवी का नाम ये है, मेरा बच्चा इस दिन को इस जगह पे पैदा हुआ था। आप इस प्रकार का घोषणा पत्र बनवाकर भी स्कूल में दे सकते हैं अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं। एक लिखित घोषणा पत्र होता है, अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो कोई और आपके लिए घोषणा पत्र लिख देगा और आपको नीचे अपने हस्ताक्षर अगर आपको करने आते हैं या फिर आप अपना अंगूठा लगा सकते हैं। इसलिए आपको कागजात को लेकर कम से कम बच्चों के पैदा होने यानी कि जन्म के प्रमाण पत्र के कागजात जो है उनके लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इन चारों में से आप किसी विकल्प का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत अच्छा होगा अगर आपके पास बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट है जो कि म्यूनिसिपैलिटी द्वारा या म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा जारी किया गया हो, या फिर बहुत अच्छा होगा अगर आपके पास अस्पताल द्वारा या नर्सिंग होम द्वारा जारी किए गए कागजात हैं, या फिर आंगनवाड़ी द्वारा दिए गए कागजात हैं। इन तीनों में से कोई भी है तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं है तो माता पिता द्वारा लिखित घोषणा पत्र भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है बच्चों के एडमिशन के समय। हम एक बार फिर से कहना चाहेंगे, बार बार कहना चाहेंगे कि EWS और DG category के तहत जो बच्चे आते हैं आप उनकी मदद करिए, लोगों को शिक्षित होने में मदद करिए, शिक्षा को बढ़ाइए, देश को आगे बढ़ने में मदद करिए। आपके द्वारा दी गई मदद किसी की ज़िंदगी बदल सकती है, किसी परिवार की पूरी दुनिया बदल सकती है। अब मुझे dr shradha vasisht को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।